Hello children, do you like swing? क्या आपको झूला पसंद है? Yes, you all like swing very much. आप सबको झूला बहुत पसंद है। सभी को झूला बहुत पसंद होता है। जो हम आज पाठ पढ़ने जा रहे हैं उसमें भी एक छोटी सी लड़की को झूला बहुत पसंद है। In the lesson 15, The Swing में दिस इज अ पोयम। ये एक पोयम है, कविता है। Let's read it. Sing with me. मेरे साथ आप भी गाइए। Now so high, now so low, up in the air, then down I go. Up to the sky, down to the grass, I watch birds fly, I see worms pass. With feet in front and hair behind, I race the birds, I race the wind. Over the world, under the tree, nobody knows what things I see. Wonderful lands where children play from early morn all through the day. Now so high, now so low, up in the air, then down I go. How, how is the poem? अच्छी लगी ना कविता? तो चलो अब हम इसका अर्थ भी समझ लेते हैं। Now so high, now so low, up in the air, then down I go. Now so high मतलब बहुत ऊंचाई पे, और now so लो अब नीचे, अप इन द एयर हवाओं में, ऊपर हवाओं में, देन डाउन आई गो उसके बाद फिर मैं नीचे जा रही हूँ। अप टू द स्काई ऊपर आसमान में, then down to the grass फिर नीचे जमीन पे घास के पास। आई वॉच बर्ड्स फ्लाई, मैं क्या देख रही हूँ कि बर्ड्स फ्लाई कर रही हैं, उड़ रही हैं। आई सी वॉर्म्स पास, और जब जब मैं नीचे आती हूँ तब क्या देखती हूँ कि वॉर्म्स जो छोटे छोटे कीड़े हैं वो पास हो रहे हैं, जा रहे हैं। मतलब जब मैं ऊपर जा रही हूँ तो बर्ड्स को फ्लाई करते देख रही हूँ, नीचे आ रही हूँ तो कीड़ों को भी देख पा रही हूँ। विथ फीट इन फ्रंट, मेरे जो पैर हैं वो सामने जा रहे हैं, एंड हेयर बिहाइंड, और जो बाल हैं वो पीछे जा रहे हैं। आई रेस द बर्ड्स, मैं बर्ड्स के साथ, चिड़ियों के साथ रेस लगा रही हूँ, दौड़ लगा रही हूँ। आई रेस द विंड, और मैं हवाओं के साथ भी दौड़ लगा रही हूँ। ओवर द वर्ल्ड, पूरी दुनिया के स-, ऊपर, अंडर द ट्री, और पेड़ के नीचे।
Nobody knows, कोई नहीं जानता। What thing I सी, मैं क्या क्या देख पा रही हूँ। वंडरफुल लैंड्स, आश्चर्यजनक धरती। वेयर चिल्ड्रन प्ले, जहाँ पे चिल्ड्रन जो बच्चे हैं, बहुत सारे बच्चे वो खेल रहे हैं। फ्रॉम अर्ली मॉर्न, कब? सुबह से, ऑल थ्रू the day, पूरे दिन भर, सुबह से लेके दिन भर जहाँ पर बच्चे खेल रहे हैं। तो कविता में एक छोटी सी लड़की झूला झूल रही है और झूला झूलते झूलते वो जो भी देख रही है, जो भी महसूस कर रही है, उसको बता रही है कि जब मैं ऊपर जाती हूँ तो बर्ड्स को देखती हूँ, नीचे आती हूँ तो कीड़ों को देखती हूँ, मेरे पैर सामने जा रहे हैं, मेरी चोटी पीछे जा रही है, ये सारी चीज़ें। ठीक है, तो आपने इस कविता का अर्थ समझा। अब हम इसमें से कुछ नए शब्द सीखा हमने। कौन कौन से नए शब्द सीखे? Let's see. Watch, worm, front, behind, world, swinging, wonderful. Watch यानी देखना, वर्म्स कीड़े, फ्रंट सामने, बिहाइंड पीछे, वर्ल्ड पूरी दुनिया संसार, स्विंगिंग झूला झूलना, वंडरफुल आश्चर्यजनक। Let's do some exercises. First read and write. पढ़ो और लिखो। क्या लिखना है? लिखो the girl says. Girl लड़की, सेज कह रही है, क्या कह रही है लड़की? I watch, I see, I race. तो I watch, उसने क्या देखा? Yes, I watch birds fly. Second देखो, आई सी और क्या देखा? I see worms pass. Third, I race, किसके साथ रेस लगा रही है? हाँ, I race the birds and winds, चिड़ियों और हवाओं के साथ। अब यहाँ देखिए, चूज the correct option. यहाँ ऑप्शन दिए हुए हैं दो दो, उसमें से आपको करेक्ट को चूज करना है, चुनना है। फर्स्ट में देखो, the girl in the poem is flying swinging. लड़की जो है इस पोयम में वो फ्लाई कर रही है, उड़ रही है कि झूला झूल रही है? आप सोचो। अब सेकंड देखो, with feet in front and hair behind means the child is swinging very high और वेरी देखो, फीट इन फ्रंट, पैर सामने, हेयर बिहाइंड, बाल पीछे। तो लड़की बहुत ऊंचाई पे उड़ी है या नीचे उड़ी है? अब थर्ड देखो, the girl see wonderful lands और the sea and the sands. क्या देख रही लड़की? वंडरफुल लैंड्स देख रही है कि सी और सैंड्स देख रही है, समुद्र देख रही है ना? अब फोर्थ में देखो, the girl swings only at night और ऑल थ्रू the day. लड़की पूरे दिन भर रात में झूलती है या पूरे दिन भर झूल रही है? अब चलो देखते हैं आपने जो सोचा वो सही है कि नहीं। फर्स्ट में देखो, the girl in the poem is swinging. Very good. With feet in front and hair behind means the child is swinging very high. Good. The girl see wonderful lands. बहुत बढ़िया। फोर्थ देखो, the girl swings all through the day. लड़की दिन भर झूलती है। बहुत बढ़िया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, match the antonyms. Antonyms means विलोम। आपको विलोम शब्दों को मैच करना है, विपरीत शब्दों को मैच करना है। हम शब्द देखते हैं, वर्ड्स क्या है। फर्स्ट में देखो, high, in front of, day, under, up. Second side क्या है? Night, down, above, behind, low. ठीक है, अब देखो हाई मीन्स ऊंचा, तो हाई का अपोजिट क्या होगा? यस, लो। अब अगला देखो, in front of. In front of means सामने, सामने का अपोजिट करेक्ट, बिहाइंड। थर्ड देखो, डे का अपोजिट क्या होगा? यस, नाइट। और अंडर, अंडर यानी नीचे, अंडर का अपोजिट अबव, ऊपर। गुड। अप, अप का opposite down. Very good. Next question देखते हैं, fill in the blanks with suitable words choosing from the help box. क्या करना है हमको? हमको बॉक्स से सुटेबल वर्ड्स ढूंढने हैं और ब्लैंक्स फिल करने हैं। वर्ड्स क्या क्या है देख लेते हैं। वर्ल्ड, वर्ल्ड मतलब दुनिया, वॉर्म्स कीड़े, स्काई आसमान, लो नीचे, नाउ अब, डाउन, डाउन यानी भी नीचे, वंडरफुल आश्चर्यजनक और विंड हवा। अब देखते हैं कि इसमें क्या आएगा।
फर्स्ट देखो, if your homework is over you can go blank. सोचो सोचो आप क्या आएगा। The temperature is very blank in the winter. Temperature जो है कैसा रहता है? I can not come blank without a ladder. Birds are flying in the dash. A kite cannot fly without dash. इसका आंसर देखते हैं। If your homework is over you can go now. यदि तुम्हारा होमवर्क हो गया तो अब तुम जा सकते हो। The temperature is very low in winter. Temperature जो है, तापमान जो है वो विंटर में, सर्दियों में बहुत कम होता है। I cannot come down without a ladder. Down, I cannot come, मैं नहीं आ सकता नीचे, किसके बिना? सीढ़ियों के बिना। Birds are flying in the sky. चिड़िया आसमान में उड़ती है। A kite cannot fly without wind. पतंग जो है वो हवा के बगैर नहीं उड़ सकता। बच्चों आपने इतना किया, अब आपके लिए कुछ होमवर्क है। देखो, make the pairs of rhyming words which you find in the poem. क्या करना है? राइमिंग वर्ड्स बनाने हैं जो आपको पोयम से, पोयम में मिलेंगे। जैसे मैं आपको एग्जांपल दे रही हूँ, लो गो, दोनों का उच्चारण कैसे हो रहा है? एक जैसा, लो गो, अर्थ अलग है मगर उच्चारण एक जैसा। ये है राइमिंग वर्ड्स। तो आपको पोयम से ऐसे ही राइमिंग वर्ड चूज करने हैं और लिखने हैं। सेकंड देखो, लेबल द डायग्राम। ये डायग्राम दिखाई दे रहा है आपको, इसको लेबलिंग करनी है, मतलब क्या-क्या है उन डब्बों में लिखना है। ठीक है, डब्बों में क्या दिखाई दे रहा है एरो के द्वारा उसको आपको लिखना है। ठीक है, तो बच्चों this is all for today. We will meet on next class. Till then, bye bye.